हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to diet Kundali. आज के इस Video में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ थ्री Healthy smoothies की रेसिपी, जिसे कि आप अपने weight loss diet plan में ईजिली ऐड कर सकते हैं। इन smoothies में हमें calories जो है ये मॉडरेट अमाउंट में मिलती है, तो आप चाहें तो इसे मिड मॉर्निंग के टाइम पे या फिर इवनिंग के टाइम पे चाय को स्किप करके इसे आप अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। या फिर अगर आपको breakfast बनाने का बिल्कुल भी समय नहीं है तो उस मोमेंट में भी आप इन smoothies को अपने weight loss diet plan में breakfast के टाइम पे ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए फिर Video को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इन Healthy smoothies को किस तरीके से बनाना है। लेकिन Video को स्टार्ट करने के पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। मुझे पता है आप सभी लाइक ज़रूर करेंगे, इसलिए मैंने इस Video को एक छोटा सा टारगेट दिया है। इस Video पे 5000 लाइक्स होने चाहिए फ्रेंड्स। केवल पाँच सेकेंड का टाइम लगेगा, प्लीज़ इस Video को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए Video को शुरू करते हैं। हमारी लिस्ट का जो सबसे पहला smoothie रेसिपी है ये है Banana Oats smoothie. इस smoothie के सिंगल सर्विंग में हमें 181 calories मिलता है और इसे बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ 10 ग्राम का Oats, दो चम्मच मैंने Oats लिया है, ये रोल्ड Oats हैं और इसे मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। तीन से लेकर चार मिनट तक हमें इसे स्लो फ्लेम में ड्राई रोस्ट करना है। इन द केस अगर आपके पास रोल्ड Oats नहीं है तो आप उस मोमेंट में इंस्टेंट Oats भी ले सकते हैं। इसके साथ में एक छोटा सा केला ली हूँ मैं। इस केले का वज़न नियरली 44 ग्राम्स है, आप 50 ग्राम तक का केला ले सकते हैं। चलिए आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। मिक्सर जार में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ 100 ग्राम का दही। स्पून से अगर मैं आपको बताऊँ तो करीब आठ से लेकर नौ चम्मच हमें इसमें दही ऐड करना रहेगा। इसके साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दो चम्मच soaked chia seeds. Chia seeds के अंदर हमें प्रोटीन अच्छा मिलता है, फाइबर अच्छा होता है और सबसे अच्छी बात है कि इसमें एसेंशियल फैटी एसिड्स भी काफ़ी अच्छे होते हैं। अगर आपके पास चिया सीड नहीं है तो आप उस मोमेंट में आप इसमें फ्लैक्स सीड्स भी ऐड कर सकते हैं एक चम्मच, लेकिन चिया सीड अगर है तो उसे सोक करके ही आपको इसमें डालना है। अब यहाँ पर मैं आधा बनाना ऐड कर रही हूँ और आधा बनाना जो है वो मैं लास्ट में ऐड करूँगी गार्निश करते टाइम पे। साथ में अभी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ जो ड्राई रोस्ट किया हुआ Oats है, ये हमें इसमें ऐड करना है और इसमें अभी हमें आधा कप का पानी ऐड करना है और इसे नियरली एक मिनट तक हमें इसे ग्राइंड करना है। हमारी जो Healthy Banana Oats smoothie है फ्रेंड्स, ये बनकर रेडी है। बहुत ही यमी है, टेस्टी है, बनाना भी बहुत आसान है। आपको Oats हर दिन ड्राई रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। एक साथ आप ज़्यादा मात्रा में Oats को लेके ड्राई रोस्ट करके आप उसको सील टाइट बॉक्स में भी रख सकते हैं, तो उस मोमेंट में आपको कुकिंग का झंझट ही नहीं रहेगा, फटाफट आप इसे बना सकते हैं।
ये सिंगल सर्विंग है और सिंगल सर्विंग में हमें calories 181.32 calories मिलती हैं। प्रोटीन 6.10 ग्राम है, कार्बोहाइड्रेट 22.25 ग्राम्स, फैट 7.39 ग्राम्स है, फाइबर 3.87 ग्राम्स है, calcium 187 मिलीग्राम्स मिल रहा है, आयरन 1.17 मिलीग्राम्स है। काफ़ी हेल्दी और टेस्टी है ये रेसिपी। सो फ्रेंड्स, आप सब इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ऊपर से मैंने इसमें जो चॉप किया हुआ बनाना है ना, वो गार्निश करने के लिए यूज़ कर रही हूँ। थोड़े से आलमंड्स को मैंने यहाँ पे यूज़ किया है दो ग्राम के आसपास, और साथ में यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ जो एडिबल रोज़ पेटल होते हैं ना, सूखे वाले ड्राइड, जो कि खाने में इस्तेमाल करते हैं, वो मैं थोड़ा सा गार्निश के लिए यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे सेकंड रेसिपी की तरफ और देखते हैं कि कौन सी हमारी second healthy weight loss smoothie है। ये है Mango oats smoothie की रेसिपी। सिंगल सर्विंग में हमें 152.79 calories मिलती हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे 10 ग्राम का Oats ली हूँ और उसे मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया है। साथ में मैं यहाँ पे ले रही हूँ मैंगो। सो मैं यहाँ पे 50 ग्राम्स का मैंगो ले रही हूँ। अगर मैं आपको कप में बताऊँ तो ये नियरली वन फोर्थ कप भर कर रहेगा। मिक्सर जार में सबसे पहले तो मैं यहाँ पे 100 ग्राम का दही ऐड की हूँ। इसके साथ में 10 ग्राम का ड्राई रोस्ट किया हुआ रोल्ड Oats ऐड करना है। साथ में अभी मैं मैंगो के स्लाइसेस ऐड कर रही हूँ। पूरा कप भर कर नहीं है ये, क्योंकि मैंने थोड़े से पीसेस अलग से निकाल के रखे हैं। लास्ट में गार्निश में मैं उसको यूज़ करूँगी। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो छोटे चम्मच सोक्ड पॉपी सीड, या फिर हम इसे खसखस भी कहते हैं। पॉपी सीड्स बहुत ज़्यादा हेल्दी और न्यूट्रिशियस सीड है फ्रेंड्स। अगर आपके पास हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये नहीं है तो आप पम्पकिन सीड ऐड कर सकते हैं, सनफ्लावर सीड डाल सकते हैं, तिल ऐड कर सकते हैं। घर में जो आपके अवेलेबल हैं सीड्स वो आप यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच तक का यूज़ करना है। इसके बाद इसमें मैं अभी ऐड कर रही हूँ आधा कप का पानी और इसे हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। इसे नियरली हमें एक मिनट तक ग्राइंड करना रहेगा फ्रेंड्स। और हमारी जो healthy nutritious mango oat smoothie की रेसिपी है ये बनकर रेडी है। ये सिंगल सर्विंग है और सिंगल सर्विंग में हमें calories 152.79 calories मिलती हैं। प्रोटीन 6.02 ग्राम्स है, कार्बोहाइड्रेट 14.45 ग्राम्स है, फैट 7.5 ग्राम्स है, फाइबर 3.57 ग्राम्स है, calcium 230.05 मिलीग्राम्स मिल रहा है। काफ़ी अच्छी मात्रा में calcium है इसमें और आयरन 1.43 मिलीग्राम्स है। काफ़ी हेल्दी है फ्रेंड्स, सो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ऊपर से थोड़े से मैंगो के जो पीसेस थे मैंने गार्निश करने के लिए यूज़ किया है और थोड़ा सा मैंने इसमें बादाम ऐड किया है।
चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारी जो थर्ड smoothie है ये कौन सी है। तो ये है chocolate oats smoothie की रेसिपी। सिंगल सर्विंग में हमें 113 calories मिलती हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए भी हमें 10 ग्राम का रोल्ड Oats चाहिए। दो चम्मच रोल्ड Oats को ड्राई रोस्ट कर लीजिएगा। मिक्सर ग्राइंडर में सबसे पहले हमें ऐड करना है 100 ग्राम का दही, साथ में हमें ऐड करना है दो चम्मच ड्राई रोस्ट किया हुआ Oats, और अभी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच कोकोआ पाउडर। साथ में मैंने तीन छोटे साइज़ के डेट्स लिए थे जिसका वज़न 10 ग्राम है, उसको मैंने डी सीड किया है, उसका जो अंदर का बीजा है वो निकाल दिया है और इसे मैंने करीब 30 मिनट के लिए सोक होने के लिए रहने दिया था। 30 मिनट के बाद देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके से फूल गया है। अभी हमें इसे भी मिक्सर ग्राइंडर में ऐड करना है और वन फोर्थ कप का पानी इसमें ऐड करना है और इसे अभी हमें ग्राइंड कर लेना है। हमारी एक healthy nutritious chocolates oat smoothie जो है ये बनकर रेडी है। सिंगल सर्विंग में हमें 113 calories मिलती हैं, प्रोटीन 4.48 ग्राम्स है, कार्बोहाइड्रेट 13.06 ग्राम है, फैट 4.57 ग्राम है, फाइबर 1.81 ग्राम्स है, calcium 151.20 मिलीग्राम्स मिल रहा है और आयरन 0.67 मिलीग्राम है। काफ़ी Healthy है फ्रेंड्स, टेस्टी भी है ये रेसिपी, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ऊपर से मैंने इसमें थोड़ा सा डार्क चॉकलेट कीस के ऐड किया है। जो अदरक कीसते हैं ना ग्रेटर, उसी में मैंने थोड़ा सा डार्क चॉकलेट को कीस दिया था। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, देखा ना आपने इन तीन Healthy smoothies को किस तरीके से बनाना है। काफ़ी Healthy और न्यूट्रिशियस है ये smoothies और इन्हें बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। इवन अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप उन्हें भी इस रेसिपी को दे सकते हैं। इन smoothies को आप अपने डाइट प्लान में चाहे तो मिड मॉर्निंग के टाइम पे या फिर इवनिंग के टाइम पे चाय ले रहे हैं या फिर कोई चिप्स वगैरह खा रहे हैं तो उन्हें स्किप करके भी आप इसे अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। काफ़ी Healthy और न्यूट्रिशियस है ये रेसिपी, सो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। सो फ्रेंड्स, ज़रूर आप सभी इन रेसिपीज़ को ट्राई करिएगा और जब भी आप ट्राई करें तो प्लीज़ उसकी एक पिक्चर लेकर मुझे इंस्टाग्राम में भी ज़रूर शेयर करिएगा। मेरे इंस्टाग्राम का आईडी है Dietkundali 24, आप मुझे यहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। इन रेसिपीज़ का न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन जानने के लिए मैंने Diet Kundali ऐप की मदद ली है। Diet Kundali ऐप के कैलकुलेट रेसिपी न्यूट्रिशन सेक्शन में जाकर हमें जिस रेसिपी का न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन जानना है उसमें हमने जो जो इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया है, जितने ग्राम में यूज़ किया है, वो इंसर्ट करके नीचे कैलकुलेट का बटन प्रेस करना है। जैसे ही उसे प्रेस करेंगे हमें ये पता चल जाएगा कि उस रेसिपी में कितनी calories है, proteins है, फैट्स हैं, एसेंशियल विटामिन्स एंड मिनरल्स, इन सब की जानकारी काफ़ी आसानी से पता चल जाती है। सो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी को मेरे आज का Video पसंद आया होगा। अगर Video अच्छा लगा है तो Video को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस Video को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव सबके साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you, thank you so much. फिर से मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट Video में। Until then bye, take care.